हलो बच्चो, कैसे हो सबी, हम पढ़ रहे हैं क्लास 10th Math English Medium अपनी exercise है 18 Probability तो probability से related पहले कुछ क्या थी, हाना, definitions थी, जिनको हमने कल पढ़ लिया था, आज हम पढ़ेंगे क्या Mathematically Definition of Probability यानि कि जो Mathematically Definition है, यानि कि हम जो formula put करेंगे, या हम किस तरीके से उसको solve करेंगे आज हम उसके बारे में पढ़ेंगे, ठीक है, तो देखो सबसे पहली बात है, जो probability है ना, उसे हम कैसे लिखते हैं, उसे लिखते हैं, P, A से ये है probability, ठीक है, तो इसका मतलब क्या है, कि हम probability find कर रहे हैं, और अपने पास probability find करने का formula है, ये मैंने कल भी बता दिया था, फिर भी बता देता हूँ, देखो अपने पास इसका formula होता है, फेवर आउटकम्स, फेवर आउटकम्स अपन मैं, टोटल आउटकम्स, फेवर आउटकम्स अपन मैं, टोटल आउटकम्स, देखो जो फेवर आउटकम्स है ना, इनको तो हम लिखते हैं M से, और जो टोटल हैं, इनने हम लिखते हैं N से, किस्ते लिखते हैं एन से तो देखो अपने पास अगर हम simple सा formula देखें तो simple सा formula हो जाता है M upon N ठीक है? M होता है favor outcomes N होता है total outcomes देखो favor outcomes से मतलब क्या है अपना favor outcomes से मतलब है कि जो हम चाहते हैं जैसे कि हमने एक कोई dice throw किया ठीक है? तो उसमें even number आने की probability क्या है? तो उसमें even number हैं कितने? 3 तो 3 क्या है? अपने favor के outcomes है जैसे even कितने होता है? 3 होता है 6 में से जैसे कौन को उन से? 2, 4 and 6 और भी कितने होता है? 3 होता है 1, 3 and 5 ठीक है? तो अपने favor के outcomes कितने है? 6 में से 3 और total outcomes कितने है? 6 ठीक है जैसे अपमने एक dice dice क्या मानलो एक coin toss किया उसमें से head आने की probability तो एक side head होता है एक side tear तो अपना favor का result क्या है एक ही तो है head और एक अपने non favor का है तो जो favor का होता है यानि कि जो अपन चाहते हैं वो उसमें कितने chance हैं उसके तो वो तो होता है अपने पास क्या M यानि कि favor outcomes और नीचे जो N होता है वो होता है total outcomes ठीक है अब देखो इसमें कुछ छोटी छोटी सी और important बात हैं जैसे कि किसी भी हम जब भी कोई भी question solve करेंगे जो अपने पास probability आएगी क्या आएगी यह जो probability आएगी न यह हमेशा क्या होगी 0 से तो greater या equal और यह less than equal होगी किसके 1 से यानि कि 1 से बड़ी probability कभी नहीं आ सकती 1 भी probability पता है कब आएगा जब N equals to M हो क्या हो देखो यह जो probability है न PA यह भी equals to 1 कब होगी जब M की value N के एकपल हो जैसे कि मैं बोलू के एक पासे को फैका तो 6 या 6 से छोटी संख्या आने की प्रायकता गयाद करीजीए जह प्राविविलिटी find गीजीए ना या 6 या smaller than 6 देखो यह 0 less than less than equal to and 1 से क्या होती है 0 से तो greater than equal to और 1 से less than equal to, ठीक है? तो देखो P की value, P A अनि probability की value 1 कब हो सकती है जब M equals to N होगी यानि कि जैसा अभी मैंने example दिया कि एक die sum ने थो किया, उसमें 6 और less than 6 आने की probability क्या होगी? तो 1 से 6 तक ही होता है, तो कितनी हो दैंगे अपने favor outcomes 6 और total outcomes 6 और अपना probability क्या देगी? ठीक है? नहीं, हमेशा जो अपना answer होगा न, वो क्या होगा? 1 से less than होगा, कभी भी देख लो जैसे 1 dice को फैंका, तो head आने की probability 1 upon 2, tail आने की probability 1 upon 2, एक dice को throw किया, ठीक है? उसमें से कोई भी एक number जैसे 2 आने की probability, 1 upon 6, 4 आने की probability 1 upon 6, 6 आने की probability, 1 upon 6 6 में से 6 outcomes भी थे ना अपने, favor के तब भी अपने पास probability क्या आई थी एक, और जब भी अपने पास अगर जैसे मालो, हम 5 नमबर ले लें, एक dice throw करने पर 5 या 5 से less than, तो क्या होगी? 5 upon 6, तो ये भी क्या है? 1 से smaller ही है greater थोड़ी है, 5 upon 6, ये greater कब होता? जब 6 upon 5 होता, बलकि ऐसा तो होई नहीं सकता, देखो ऐसा क्यों नहीं होता? बड़े से क्यों नहीं आता? क्योंकि जो total outcomes C हैं, अपने पास जैसे total outcomes 6 हैं तो 6 से बड़े favor तो अपने पास आई नहीं सकता? भाई, ऐसे हो सकता है कि तुम 1 से और 10 1 से लेकर 10 तक के किसी भी number में से 10 से बड़ी संख्या चूज कर सकते हो क्या? नहीं कर सकते हैं, जैसे अपने पास, मान लो कोई भी चीज हैं जैसे मान लो 10 अपने पास कोई भी fruit है, ठीक है? तो हमें उसमें से ज़्यादा से ज़्यादा हम चूज कितने कर सकते हैं? 10 ही कर सकते हैं, तो भी कितना होगा 10 upon 10? 1, हाना? तो इसी लिए जो अपने पास total outcomes हैं, हाना? यह यह अपने ऐसे बोलें, जो n हैं, वो क्या होंगे? greater than, equal to होता है क्या? M, कभी भी M जो है अपने पास, favor के outcomes हैं, n से ज़्यादा नहीं हो सकते हैं ठीक है? तो हमेशा जो इसकी value है किसकी probability की, कहां से कहां होगी? between 0 to 1, ठीक है? और एक चीज और है अपने पास, अपने पास है देखो, यह तो है क्या? probability, यहनि probability हो रही है एक अपने पास होता है A dash इसका मतलब होता है कि ना होने के chance जैसे मालो, कि एक week में Sunday होने की probability, तो एक week में Sunday होने की probability क्या होती है? 1 upon 7, क्योंकि 7 day है और 7 अपने पास day है, और अपने पास क्या आना चीए? कोई भी एक day तो एक day तो एक ही बार आता है एक week में तो अपनी probability 1 upon 7 अगर ऐसा हो कि एक week में Sunday नहीं होने की probability तो नहीं होने की probability हम कैसे लिखते हैं? A dash और इसको कैसे find करते हैं? इसको find करते हैं 1 minus होने की probability तो अपने पास आ जाएगा कितना? 6 upon 7 देखो इसे कैसे find करते हैं मैं अच्छे से समझाता हूँ देखो अपने पास एक तो है होने की probability एक अपने पास है नहीं होने की probability इन दोनों को add करने पर क्या आता है? 1 क्या आता है? 1 तुम कोई भी number कोई भी एक question कर लो कोई भी जैसे कि मानलो क्या कर लेता है dice का ही ले लेता है ठीक है? तो देखो dice throw करने पर 2 आने की probability 2 आने की probability क्या होगी? 1 upon 6 वही जब इसकी 1 upon 6 है 2 आने की तो 2 नहीं आने की probability क्या होजाएगी? 5 upon 6 इनको add कर लो क्या होगा? 6 upon 6 equals to 1 ठीक है? तो किसी भी probability को होने और नहीं होने का sum क्या होता है? 1 होता है क्या होता है? 1 ठीक है? जब हमें नहीं होने की probability find करनी होती है तब हम पहले तो क्या find करता है? होने की probability होने की probability find करना तुम सबको आता है इस फॉर्मूले से ठीक है फिर अब अगर हमें यह find करना है नहीं होने की probability तो कैसे करेंगे यह तो 1 है यह इधर आके minus में हो जाएगा 1 minus PA ठीक है तो देखो अपने पास एक तो है यह और एक है अपने पास यह तो यह यह जो PA है यह तो अपने पास होती है probability of occurrence of event a क्या होती है probability of यह मैं मिटा देता हूँ है probability of occurrence of event a कोई भी क्या है एक event a उसमें क्या occurrence तो होती है यह और यह होती है probability of non यह भी मैं मिटा देता हूँ ना यह समझ में आ गया हूँ है इसको ना ठीक है यह तो किसी भी probability को होने को point करता है और यह किसी probability को नहीं होने को क्या करता है point करता है ठीक है तो हम यह कैसे find करते हैं यह हम find करते हैं one minus में pa ठीक है और यह formula कैसे बना यह मैंने अब यह भी बताया आपको pa plus pa dash equals to क्या होता है one क्या होता है one या फिर देखो ऐसे भी कर सकते हो इसको तुम चाहो कि देखो दूसरे तरीके से समझाता हूँ हमें probability नहीं होना find करना है ठीक है तो देखो अपने पास m upon n होता है क्या होता है m upon n यह तो है अपने पास क्या pa देखो simple सा ही है जैसे यह अपने पास formula हमने इस formula से क्या बनाया है pa डैस one minus pa तो यह pa actually में क्या है n upon m है और यह कैसे करते हैं पर one minus n upon m तो n upon m क्या है अपने पास probability का ही तो formula है ठीक है तो देखो इसे हम ऐसे भी निकाल सकते हैं अगर हम दूसरी बासा में बोलें के देखो n minus m upon n जो होता है वो क्या होता है अपने पास one होता है क्या होता है one n minus m upon n ठीक है ऐसे कर सकते हैं देखो होने की probability तो होती है m upon n ठीक है नहीं होने की क्या होगी यह n क्या है total outcomes देखो example दे लेता है कोई भी एक क्या है dice throw किया उसमें क्या कर देता है कि less than three होने की probability तो less than 3 होने की probability क्या है? less than 3 होता है 1 और 2, तो 2 upon 6, यानि की 1 upon 3 आ गई, क्या आ गई? 1 upon 3 तो आ गई, less than होने की probability, और नहीं होने की probability find करनी है हमें, ठीक है? तो देखो, ये तो है अपने पास, क्या? favorable outcomes, ये total outcomes, तो देखो, इन में यहां point रख देते हैं, 3 minus 1 upon 3, कितना आ गया? 2 upon 3, कितना आ गया? 2 upon 3, अब देखो, इसको ही हम ऐसे करते हैं, इस formula से, 1 में से minus करते हैं, कितना अपने पास आ रहा था? 1 upon 3, तो ये हो जाता 3 minus 1 upon 3, कितना आ था? 2 upon 3, same हो जाता है, हना? तो ये और जब अपने पास question आएगा, आपने उसको अच्छे समझा दें, कोई दिक की probability और नहीं होने की probability एक का सम क्या होता है? 1 होता है, ठीक है? और हमेशा जो अपने पास probability आएगी न, वो 0 से between का आएगी, 1 के बीच में इनका answer आएगा, किसी भी question में देख ले न, 1 से बड़ी probability नहीं होगी, ठीक? तो ये हो गए आपना क्या? Mathematically, definition of probability. अब हमें start करते हैं, examples करना, ठीक है? तो अब examples से आपको ये और भी clear हो जाएगा, सब कुछ. जैसे देखो, first example है इसमें, an unbiased dice, unbiased यानी की, जो normal अपना dice होता है, जो biased ना हो मतलब कुल बला के, what is the probability to getting an even number? क्या हमें find करना है? हमें even number find करना है, देखो सबसे पहले तो हम total outcomes लिखेंगे, क्या लिखेंगे? total outcomes, तो total outcomes को हम और क्या बोलते हैं? sample space भी लिख सकते हैं, इसके देखेंगे हम क्या लिख सकते हैं? sample space, तो क्या होंगे? एक ही dice है, 1, 2, 3, 4, 5, and 6, ठीक है? अब उसने पूछा है, what the probability to get an even number? तो even number अपने पास इसमें देखो, कितने हैं? 2, 4, and 6, कितने हैं? 3 number, तो यह अपने क्या हैं? यह हैं अपने favor के outcomes. favorable या favor outcomes, या favorable outcomes, कुछ भी लिख लेना, favor के outcomes अपने पास हैं? 2, 4, and 6, total number कितने हैं यह? 3, ठीक है? formula आपने पास है, probability, अब मैं सीधा ही लिखूँगा न, मैं बता चुका हूँ, m upon n, m तो क्या होता है? favorable outcomes, n क्या होता है? total outcomes, ठीक है? तो favorable outcomes हैं 3, total outcomes 6, 1 upon 3, ठीक है? अब इसके बाद अगर ऐसा even की जगे और पूस्ता, तो भी same क्या होता? 1 upon 3 बस यहां क्या दाता? 1, 3 और 5 यह भी 3 होता, answer भी same to same होता, यह है अपना example first, example second, example second है अपने पास, 2 dice are thrown, simultaneous, find the probability to getting the sum as 7, ठीक है? देखो, यह मैंने कलना आपको बता चुका हूँ, हाना, 2 dice को फैंकने का sample space, एक बार फिर से बताता हूँ, ठीक है? तो अपने पास है, sample space of two dice, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 61, 62, 63, 64, 65 and 66, यह अपने पास क्या है? Sample space, यह total outcomes, यह total possible outcomes, ठीक? अब हमें उसने कहा है, कि हमें probability find करनी है, कि जिन में क्या हो? जिसे 2 dice throw किये, तो 2 dice है, उनका sum कितना होना चीए? यानि कि 1 पर आएगा 1, जिसे देखो, अगर आया 1-1, तो यह तो दोनों का sum तो ही, नी 7, दोनों का sum क्या होना चीए? 7 होना चीए, तो देखो first line में दोनों का sum कब 7 होगा? जब 1 और 6 आएगा, फिर 2 और 5 आएगा, फिर 3 और 4 आएगा, फिर 4 और 3 आएगा, फिर 5 और 2 और 6 और 1, तो ये अपने क्या हो गए? फेवर आउटकम्स हो गए तो देखो फेवर आउटकम्स अपने क्या होंगे? फेवर आउटकम्स अपने होंगे 1 and 6 2 and 5 3 and 4 4 and 3 5 and 2 6 and 1 देखो 1, 6 अब ये तो एक बढ़ता जा रहा ये गटता जा रहा ये गट जा रहा ये गट गया ये गट गया तो देखो सबकाime sum 7 है तो ये total अपने पास कितने है 6 कितने है 6 तो अपनी probability क्या होगी अपनी probability होगी M upon N वेवर के outcomes है 6 total outcomes 36 36, answer आ गया, 1 upon 6, क्या आ गया अपने पास answer, अपने पास answer आ गया, 1 upon 6, तो कोई problem नहीं आनी चीए, ये 2 dice तक के ही आएंगे, इसमें 3 dice तक के नहीं आएंगे, तो इसलिए ये sample space भी अच्छे से देख ले न, और कुछ भी question आ सकता है, जैसे इस बार अप ज़र 2 पूच, 7 सम प पूच ले के 6 आने का, तो देखो 6 कब होगा, एक तो इस पे 6 हो जाएगा, एक ये 6, एक ये 6, एक ये 6, एक ये 6, इसमें कहीं भी 6 नहीं होगा, क्योंकि देखो, इसमें सबसे smallest number है 7, और इसमें सबसे greatest number क्या है 7, तो 7 ही एक ऐसा number है, जो सारी की सारी lineों में आता है, इसक के लाबा सब में आए ठीक है देखो इसमें तो है 1 प्लस 1 2 smallest और इसमें है smallest कितना 7 और greatest है 12 ठीक है तो 7 इस लाइन में भी है इसमें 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 और इसमें इसके लाबा कोई भी ऐसा number नहीं है देखो 6 सब में है लेकिन इसमें नहीं है थीख है 5 इसमें भी नहीं है 4 तो इसमें यह केबल कहा तक है 4 यह रहा इन तीनों लाइन में इसमें 3 ठीक है इसमें तो 2 भी है तो save in एक ऐसा sum है जो सारी के 6 के 6 किसमें आता है ये 6 की 6 round में अपने पास save in sum होता है next example अपने पास है, find the probability that a leap year select at random will content 53 Monday, देखो बहुत अच्छा एक्जामपल है, important भी है अपने ञिए लुषणी अपने कर दोड़ है कि अपने की, यदी ओूब कर दोड़ दोड़का रखिए अपने की अपने की जिए बहुता, अपने की अपना है देखो एग्जाम्पल थाड़ Find the probability that a leap year देखो सबसे पहले तो leap year और a leap year इनके बारे में आपको समझाता हूँ देखो leap year leap year क्या होता है leap year होता है जिसमें कितने day होता है 366 क्यों होता है क्योंकि देखो leap year होता है जिसमें February जो होती है वो 29 days की होती है ठीक है और वैसे normally आप सबको पता है February में कितने days होता है 28 लेकिन हर 4 year बाद क्या होता है February में 28 की जगे 29 days हो जाते है तो उस year को अपन बोलते है leap years ठीक है देखो वैसे तो normally day कितने होते है उसे बोलते हैं leap year normally कितने day होते है 365 लेकिन जो leap year होता है उसमें day अपने पास कितने होते है 366 देखो इसमें तो अपने पास week किसकी बात कर रहे है week ठीक है क्योंकि अपने इसमें monday की बात कर रहे है तो monday क्या है week day तो है तो देखो total इसमें होते हैं 52 week and one day इसमें अपने पास होते हैं 52 week and two days ठीक है देखो जैसे करके दिखा देता हूं आपको मैं 52 into 7 52 week का means होता है 364 day उसमें 1 day और add कर देंगे तो 365, 2 day और add कर देंगे तो 366, ठीक है तो लेकन अब हम यहां बात कर रहे हैं केवल leap year की, किसकी बात करने है leap year की तो leap year में हो गए 52, तो week और 2 days अब हमसे probability पूछी है कि select a random will content 53 Monday, ठीक है तो हमें क्या करना है 53 Monday के क्या बतानी है, probability बतानी है कि 53 Monday कैसे होंगे, देखो 52 तो हर day होता है, ठीक है 52 week होता है तो इसका मतलब क्या है कि 52 weeks ठीक है 52 weeks में तो 52 time क्या आगे, सब आगे 52 time Monday से लेकर Saturday, Sunday तक अब अपने पास 2 day बच्चे होंए कितने बच्चे होंए 2 day तो देखो अब हम 2 days पर कौन-कौन से days हो सकते है उसकी probability चेक करता है ठीक है देखो 2 days है तो हम Monday से इस start कर सकते है एक दिन हो सकता है क्या हो Monday हो या क्या हो सकता है Monday से next क्या आता है Tuesday या फिर क्या हो सकता है उस दिन Tuesday से start हो रहा हो नेक्ट दिन वेडनस डे होगा फिर फिर थ्रस्डे हो सकता है क्या हो सकता है थ्रस्डे फिरस्डे और फिराइडे हो सकता है फिराइडे और सटर्डे सटर्डे और संडे संडे या मंडे संडे या मंडे तो देखो जो अपने पास 42 वीक сत हो गए जो अपने पास 2 day बचियो होए ना कितने day बचियो हो है टू डे तो उन देन पर क्या क्या होने की प्रोवर्वल्टी इससे ज़ादा कोई है ये अपने पास क्या है यह अपने पास मान लो sample space है, मान क्या लो यह sample space ही है, देखो जो two days है ना, उस पर या तो हो सकता है Monday और Tuesday हो, या Tuesday और Badness डे हो, या Badness डे हो, या Thursday और Friday हो, या Friday और Saturday हो, या Saturday और Sunday, या फिर Sunday और Monday, तो उसने पूछा है, कि Monday होने की property, क्या होने की Monday, तो देखो Monday कितने बार आ रहा है, एक तो Monday आ रहा है, यहाँ, Monday और Tuesday, एक अपने पास आ रहा है, Sunday और Monday, अगर पहले जो दो दिने ना, उसमें पहला दिन, अगर Sunday है, तो next क्या होगा, Monday होगा, तो एक तो यहाँ चांस है, Monday है ले, Monday के वाल कितने टाइम है, one time और two time, ठीक है, तो one, two, three, four, five, six, seven, seven मैं से, तो देखो अपने पास favor क्या outcomes कितने है, two, favor, out, comes कितने है, two, और total, outcomes कितने है, seven, कितने है, seven, तो formula है, P A equals to M upon N, याने कि two upon seven, आंसर अपने पास क्या गया, two upon seven, देखो यह जो 52 है, यह तो हट गए, क्योंकि 52 तो सारे ही day है, हमें तो केवल जो two days, reminds है ना, उन two days में, Monday होने की probability चेक करनी है, तभी तो वो 53 Monday होंगे, 52 तो सब के सब होते हैं, हमें 53 चेक करना है, तो 53 Monday होने की probability, यानि उन two days में, Monday होने की probability क्या होगी, two upon seven, अगर यहाँ, अलीप year होता, क्या होता, अलीप year, ठीक है, तो अपने पास केवल एक day, reminds रहता, क्या रहता, एक day, तो उस one day, तो उस one day में क्या क्या हो सकता है, या तो होगा, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Thursday, Thursday है ना, तो सब की probability क्या होती, one होती, Monday होने की probability भी क्या होती, one, तब हम लिखते, one upon seven, लेकिन अपने पास day कितने है, two day, तो अपने पास क्या गया, two upon seven, two तो अपने पास day थे, और seven अपने पास पूरा एक week, ठीक, तो अपना answer हो गया, two upon seven, यह अच्छा example है, ठीक है, important example है, तो यह जो days वाले हैं, यह कई बार चक्कर में खा जाता हैं, इनमें लोग वाग, ठीक है, एक तो याद रखना, कि leap year में तो 366 होते हैं, और leap year में 365 days हो तो इन से अब हमें probability find करनी होती है, two days है तो two upon seven, one days है तो one upon seven, ठीक है, किसी भी एक day होने की probability है, क्या है, किसी भी एक day होने की probability, तो आज हम केवल example three तक solve करेंगे, इसके आगे हम next video में solve करेंगे, ठीक है, आज के लिए केवल इतना ही, thank you.